दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक बैटरी ओपरेटेड रिचार्जिबल रिमोट टेस्टर कैसे बनाएं नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोक अटैक दोस्तो रिमोट टेस्टर बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कैबिनेट यानि केसिंग तो दोस्तो इसके लिए आप खराब अडप्टर की बोड़ी का यूज कर सकते हैं या कोई टूब लाइट का इलेक्टोनिक चोक की कैबिनेट भी ले सकते हैं या फिर जो आजकल मार्केट में प्रोजेक्ट बोक्स मिलते हैं आप उनका भी यूज कर सकते हैं मैंने इस केस में एक टूब लाइट के खराब इलेक्टोनिक चोक की कैबिनेट यूज की है इसके अलावा हमें चाहिए एक IR सेंसर ये आपको किसी भी पुराने टीवी, डीवीडी, सेटप बोक्स में से असानी से मिल सकता है मैं यहाँ पर सभी तरह के सेंसर के पिन आउट कनेक्शन और उनकी वर्किंग वल्टेज दिखा देता हूँ इनमें से बस ये 17-36 वाला सेंसर ही है जो 5 वल्ट पर वर्क करता है बाकि सब 3 वल्ट ओपरेटिड हैं तो हमें ये 17-36 वाला नहीं यूज करना है क्योंकि इस प्रोजेक्टर में जो बैटरी हम यूज कर रहे हैं वो 3.7 वल्ट की है तो इसमें 3 वल्ट का सेंसर ही वर्क करेगा इनमें से आप कोई भी यूज कर सकते हैं बस 17-36 वाले को छोड़ कर इसके अलावा हमें चाहिए 3 एलेडी इसमें आप कोई भी कलर ले सकते हैं लेकिन सिगनल पर रेड कलर की ही लगानी है क्योंकि हम जो IR सेंसर यूज कर रहे हैं उसकी वर्किंग वल्टेज 3 वल्ट है तो वो आउटपुट में 2 या 2.2 वल्ट ही आउट करेगा तो रेड कलर की लेडी की ही वल्टेज 1.8 वल्ट होती है बाकि ग्रेन, ग्ल्यू, वाइट ये सब 3 वल्ट की होती है तो ये सब तो 2 वल्ट पर ग्लो नहीं करेगी और इसमें हम लगाएंगे एक माइक्रो यूएस्बी शोकिट ताकि हम इसे किसी भी मुबाइल फोन के चार्जर से असानी से चार्ज कर सके इसके अलावा हमें चाहिए 150 ओम की 2 रेजिस्टेंस 47 47 ओम की एक रेजिस्टेंस एक ओन अफ स्विच और कोई भी मुबाइल की बैटरी तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं कर दो बनाना शुरू कर दो बनाना शुरू करते हैं कर दो बहीं कर दो हैं कर दो ओकलונा शरू को बनाना शुरू करते हैं कर दो दो फम पिला भी मुबाइल स्वाण !!! कर दो. झाल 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 इस केश में मेरे पास एक डबल कलर्टी LED है जो पावर और सार्जिंग दोनों पर काम करें पर आप तीन अलग अलग लगा सकतें मैंने सर्केट में भी तीन LED है शो की तरह आप सर्केट के इताब से इसके संबल करते हैं झाल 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 आई अब इसको टेस्ट करते हैं ये देखी दोस्तों ये बिल्कुल सही काम कर रहा है उम्मिद है दोस्तों ये वीडियो आपके लिए जरूर यूजफुल रहेगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक और सेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें अच्छा दोस्तों अगले वीडियो में आपसे फिर से मलकात होगी तब तक के लिए जै हिंद वंदे मातरम